नमस्कार, Mumy Yummy Kitchen Food में आपका स्वागत है। और आप कैसे हो? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और घिया लौकी, घिया बोलिए लौकी बोलिए, जो आपको बोलना है, इसे कद्दू भी बोलते हैं, घिया भी बोलते हैं, लौकी भी बोलते हैं। तो मैं घिया बड़ी बनाने जा रही हूँ। उड़द दाल की बड़ी है, ये बड़ी आपको दिख रही होगी, घर का ही होममेड है, घर का ही बना हुआ है बड़ी। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ और देसी घी से बनाने जा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनता है और ज़्यादा मसाला नहीं, बस हल्दी जीरा में बन जाएगा। तो चलिए मैं घी डालती हूँ। घी के साथ हींग है इसी के अंदर, देखिए एक पिंच हींग है, इसे भी डाल देती हूँ। और इसके बाद जीरा, दो लौंग, काली मिर्च, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, और लाल मिर्च, लाल मिर्च भी ज़्यादा नहीं है, स्वाद अनुसार है। और इसके साथ बड़ी डाल देती हूँ मैं, बड़ी भुन जाएगा। बड़ी डाल के घिया बनाइए, बहुत टेस्टी बनता है। और ये उड़द की दाल की बड़ी है, इसके अंदर वो पेठा डली हुई है, पेठा डाल के मैं बड़ी बनाई थी घर में। तो जीरा के साथ साथ बड़ी भी घी में भुन जाएगी और घी के साथ बहुत ही टेस्टी बनेगा, बहुत ही टेस्टी। और घिया है, इसके साथ लहसुन लेना है, दो टमाटर, चार लहसुन साबुत डालूंगी मैं। और इसे भी इसके साथ मैं धो ली हूँ अच्छी तरह से, इसे डाल देती हूँ। और ये दो टमाटर इसे भी साबुत डाल देती हूँ। तो ये देखिए, और ये जब लहसुन खाइएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। इसके अंदर जो साबुत लहसुन है बनने के बाद खाइएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। कुकर में इसलिए बना रही हूँ कि लहसुन अच्छी तरह से पक जाएगा। घिया तो कढ़ाई में भी पका लेंगे, लहसुन में थोड़ा टाइम लगता है। तो कितना अच्छा भुन रहा है, ये देखिए बड़ी भुन गई है। अब मैं इसमें घिया डाल रही हूँ। तो ये देखिए घिया डाल रही हूँ।
एक चम्मच हल्दी, हल्दी आप थोड़ा और, एक चम्मच और थोड़ी सी, एक चौथाई हिस्सा हल्दी, स्वाद अनुसार नमक। ये ऐसे दिखने में ज़्यादा लग रहा होगा, कम है नमक, हिसाब से है, आप स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और ये लहसुन और अदरक दरदरा कूटा हुआ, अब सबको अच्छी तरह से मिला लूँगी और इसे अच्छी तरह से भूनना है। बस थोड़ी सी और भून के और थोड़ी सी पानी, आधी गिलास पानी डाल के इसे कुकर को बंद कर देना है। बंद करने के बाद सीटी लगेगी, तीन चार सीटी लगा दीजिए, जैसा कुकर का आपका है उस हिसाब से। फिर अच्छा तरह से सब्जी बन जाएगा। बहुत टेस्टी, अभी कभी बना करके आप खाइए, बहुत टेस्टी सब्जी बनता है। और ना कोई झंझट है इसमें बनाने में, टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता, कुकर में जल्दी बन जाता है। और अगर ऊपर से तड़का लगाने का मन है लगाइए, नहीं तो इसी तड़का में ये हो जाएगा। तो देखिए अच्छी तरह से मैं भून ली हूँ और ज़्यादा भूनना नहीं है। और अंदाज से मैं पानी डाल रही हूँ, आधे गिलास के करीब। तो पानी डाल दिया। अब मैं कुकर के ढक्कन लगा दूँगी और तीन या चार सीटी लगा करके बनाऊंगी। बनाइए ऐसे। और घी का टेस्ट बिना तेल के, बिना रिफाइंड ऑयल के बनाइए, घी में बनाइए, जीरा के फोड़न दे के बहुत ही अच्छा बनता है। तो घिया और बड़ी की सब्जी। तो कुकर के ढक्कन लगा दिए हैं और आप देख सकते हैं, बस सब सीटी लगेगी, फिर मिलते हैं। गैस बंद कर दी हूँ, अब कुकर में खोल रही हूँ। ये देखिए क्या सब्जी बना है। अब थोड़ा सा इसके अंदर पानी है, उसे सुखा देती हूँ। बिल्कुल घिया गल गया है। तो देखिए सब्जी बन गया है, बहुत अच्छा से घिया गल गया है और बड़ी भी अच्छी तरह से पक गया है। ये बड़ी देखिए बिल्कुल गल गया और लहसुन भी लहसुन भी बिल्कुल गल गया है। ज़्यादा इसको चलाऊंगी तो इसी में मिल जाएगा सारा। अब इसके बाद मैं दही डालूंगी। अब दही जितना डालना है और ज़्यादा सूखा हुआ नहीं बनाऊंगी। और इसे चावल के साथ खाऊंगी, बहुत ही अच्छा लगता है चावल के साथ खाइए, रोटी से भी अच्छा लगेगा। और आराम आराम से दही डाल के इसे मिला दूंगी।
और ये बहुत ही अच्छा लगेगा ghiya ki sabji बड़ी और दही से। ऐसे बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। बस थोड़ा सा उबाल आएगा, इसके बाद गैस में बंद कर दूंगी। बिल्कुल तैयार हो गया है। प्लेटिंग करती हूँ मैं। ये दही का प्लेट है, इसी के अंदर मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा बना है। ये देखिए, बिल्कुल घिया गल गया है। ज़रूर बना के खाइए, बहुत टेस्टी लगेगा। घिया बड़ी बनके तैयार है। अगर आपको अच्छा लगे तो Mumy Yummy Kitchen Food को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।